नमस्कार दोस्तों, हमारी अपनी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप सभी को मालूम है सत्रह दिसंबर को mppsc 2023 का प्री और साथ में ही वन सेवा परीक्षा यानी कि फॉरेस्ट सर्विस 2023 का जो है प्री है। दोस्तों, लेकिन इस एग्ज़ाम की जो डेट को लेकर जो है ये मांग चलने लगी है कि ये एग्ज़ाम जो है पोस्टपोन किया जाए। ये एग्ज़ाम दोस्तों क्यों पोस्टपोन किया जाए, क्यों, क्या मांग है, सभी महत्वपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। आपसे रिक्वेस्ट, यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों देखिए, सभी को मालूम है कि 2023 का जो प्री का पेपर है और वन सेवा की जो परीक्षा है 17 दिसंबर को है। लेकिन दोस्तों अब इस परीक्षा की जो डेट है उसको लेकर मांग की जा रही है कि परीक्षा जो है स्थगित की जाए, डेट जो है आगे बढ़ाई जाए। दोस्तों इसका जो कारण है, मेन कारण दोस्तों ये है, आप सभी को मालूम है कि एमपी में जो है, एमपी में दोस्तों जो है सत्रह नवंबर को जो है चुनाव है और तीन दिसंबर को जो है रिजल्ट आएगा। यानी कि दोस्तों तीन दिसंबर तक बहुत सारे कर्मचारी ऐसे रहेंगे जो कि राज्य सेवा, राज्य के कर्मचारी हैं और वो भी पीएससी की परीक्षा देंगे, लेकिन दोस्तों उनकी ड्यूटी जो है इलेक्शन में लगेगी। तो इसी कारण दोस्तों उन कैंडिडेट का कहना है कि नहीं, परीक्षा जो है स्थगित की जाए, हमें जो है ज़्यादा टाइम जो है नहीं मिल पाएगा परीक्षा की तैयारी के लिए और हमें अपनी अच्छी तैयारी के लिए। तो दोस्तों चुनाव के कारण, यानी कि चुनाव में जिन जिन लोगों की ड्यूटी है और वही लोग पेपर भी दे रहे हैं तो उनको पेपर में समस्या हो सकती है। हालांकि दोस्तों पेपर फाइनल रिजल्ट से भी काफ़ी दूर है, लेकिन फिर भी दोस्तों मांग की जा रही है कि पेपर जो है स्थगित किया जाए। दोस्तों यदि हम अप, अपना व्यू बताएं दोस्तों, देखिए तो आप अभी जब तक फाइनल जब तक mppsc का नोटिफिकेशन नहीं आ जाता तब तक आप दोस्तों जो है इसी डेट को जो है एग्ज़ाम की डेट मानकर तैयारी करें और ये ना सोचें कि पोस्टपोन्ड हो गई है। जब तक लोक सेवा आयोग का नोटिफिकेशन नहीं आ जाता कि एग्ज़ाम जो है स्थगित किया जा रहा है, न्यू डेट जो है ये है, तब तक आप बिलीव ना करें। तब तक आप इसी तैयारी, इसी डेट को लेकर जो है आ, अपनी तैयारी करते रहें। दोस्तों देखिए पोस्टपोन्ड का ऐसा है, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, लेकिन ज़्यादातर चांस ये है कि नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों मुझे जो लग रहा है पर्सनली एग्जाम डेट काफ़ी दूर है, फाइनल रिजल्ट से भी दूर है। तो ठीक है फ्रेंड्स, धन्यवाद।